Welcome back दोस्तों। आ, पिछली वीडियो में हमने देखा कि आ, शुरू किया हमने Female supervisor के लिए जो हम अपनी सीरीज चला रहे हैं साइंस की, और उसमें हमने VARIOUS SOURCES OF ENERGY जो हमारा पहला टॉपिक था उसको स्टार्ट किया। देखें Sources of energy में हमने देखा कि ये जो सोर्सेज थे रिन्यूएबल हो सकते हैं। भाई अगर तो ये रिन्यू हो जाएं, जल्दी जल्दी से बन जाएं तो रिन्यूएबल, या फिर नॉन रिन्यूएबल। वेरी सिंपल, मतलब ये है कि अगर आप कोयला एक बार ज़मीन से ख़त्म कर दें, इस दुनिया से कोयला ख़त्म कर दें, तो इसको बनने में मिलियन ऑफ ईयर्स लगेंगे, मिलियन ऑफ ईयर्स लगेंगे। तो ये रिन्यूएबल नहीं है, ये नॉन रिन्यूएबल। वहीं पे वाटर से एनर्जी बना रहे हो आप, सनलाइट से एनर्जी बना रहे हो, वो रिन्यूएबल है। एक और क्लासिफिकेशन देखी थी हमने, कॉन्वेंशनल एंड नॉन कन्वेंशनल। दोस्तों मैंने बोला है जो बहुत तगड़े लेवल पे सदियों से यूज़ करते आ रहे हैं वो कॉन्वेंशनल, और जो बहुत ज़्यादा आज तक हमने यूज़ नहीं किए और न्यू है, ठीक है जी, न्यू है और रिसेंटली यूज़ करना स्टार्ट किया, फॉर एग्जांपल के लिए सोलर एनर्जी, ठीक है जी, सोलर एनर्जी। तो कन्वेंशनल एंड नॉन कन्वेंशनल। जैसे कन्वेंशनल की अगर बात कर ले, वुड, लकड़ी को कितने सालों से जला रहे हैं, काउ डंग एटसेट्रा। वाटर से एनर्जी बहुत कई सदियों से हम बनाते आ रहे हैं, मतलब एनर्जी पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हैं, ये हमने देखा। तो कन्वेंशनल एंड नॉन कन्वेंशनल। तो आपको एक सवाल यहीं से बनना है, which of the following is conventional, which of the following is non conventional. एक ये बन जाएगा, एक ये बन जाएगा which of the following is renewable, which of the following is non renewable. तो आप इस बात पे नजर रखना, ठीक है। तो हाइड्रो पावर प्लांट तक हम देख चुके थे। अच्छा, जिन्होंने वो नहीं देखा, आ, मैं प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देता हूं, आप सीधा प्लेलिस्ट में ही चले जाएंगे, ठीक है। चलो जी, now let's talk about another source of energy, that is geothermal energy. दोस्तों देखो, जियो का मतलब है यहाँ पे अर्थ, जियो का मतलब क्या है, अर्थ। थर्मल का मतलब होता है दोस्तों हीट। जहां पे भी आपको थर्मल वर्ड दिख गया तो समझ लेना हीट की बात चल रही है। जहां पे भी वर्ड थर्मल दिख गया तो समझ लेना हीट की बात चल रही है, ठीक है। तो जियो एंड थर्मल तो मतलब heat of the earth, heat of the earth. देखो वेरी सिंपल, धरती जो है ना हमारी, धरती के इनसाइड बहुत ज़्यादा हीट है, बहुत ज़्यादा हीट है। हीट क्या है, क्योंकि धरती के अंदर पाया जाता है मैग्मा, मैग्मा। इस मैग्मा को जब ये धरती से बाहर निकलता है, इसी मैग्मा को लावा भी बोलते हैं। वॉल्केनिक इरप्शन होता है ना, जो वॉल्केनोज निकलते हैं हमारे, वो ये धरती के बीच में मैग्मा ही होता है जो बाहर आता है। Now magma क्या होता है, आप ये बोल सकते हैं कि सर ये एक लिक्विड आग है, लिक्विड फायर है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, मॉल्टन मैग्मा। चलो जी, अब जब इसकी हीट से कुछ एनर्जी प्रोड्यूस हम करेंगे, ठीक है, उसी को हम क्या बोलेंगे, GEOTHERMAL ENERGY.
अब देखते हैं क्या है, क्या स्लाइड्स हमारी बोल रही हैं। चलें तो पहली बात हम ये पढ़ेंगे, geothermal energy is the heat of the earth, simple, and is naturally occurring thermal energy. Naturally है, ऑफ कोर्स नेचुरल है, found within the rock formations, fluids held in those formations. अभी समझाता हूं पूरा मतलब। Magma is formed when this heat melts the rock. The rock hot gas is called magma. दोस्तों देखो, देखो मेरी बात समझो, ये धरती है, ये धरती है, ठीक है। धरती के इनसाइड आप देखोगे, धरती की अगर आप लेयर्स पढ़ोगे ना, धरती के लेयर्स जब आप पढ़ते हो, ठीक है, तो आप बोलते हो क्रस्ट, बोलते हो मेंटल, देन बोलते हो core. Crust, mantle, core. Mantle में भी अपर मेंटल, लोअर मेंटल। ये जो अपर मेंटल का रीजन होता है ना, अपर मेंटल का रीजन, ये पूरा का पूरा मैग्मा से ही भरा होता है। किससे भरा होता है? मैग्मा से भरा होता है, ठीक है जी। मैग्मा, जलती हुई आग। तो जब वाटर इसके पास में आएगा, इसके कांटेक्ट में आएगा, तो ये बहुत ज़्यादा हीट है, तो ये वाटर भी क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ऑफ कोर्स हो जाएगा, ठीक है। किसी भी अगर जलती हुई बॉडी के पास में आप वाटर को लेके जाओगे, या वाटर क्या छोड़े, कुछ भी चीज़ इसके कांटेक्ट में आएगी तो वो गर्म हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। तो यहाँ पे वाटर भी क्या हो जाता है, गर्म हो जाता है। दोस्तों जब वाटर गर्म होगा तो क्या होगा, ठीक है, वेपोरेशन भी होगी, वेपर्स भी बनेंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पे समटाइम्स तो यहाँ से पानी ही ज़मीन के ऊपर आ जाएगा। ये जो गर्म पानी है ना, यहाँ से ज़मीन के ऊपर क्रैक्स के थ्रू, यहाँ पे क्रैक्स होते हैं ज़मीन के अंदर, बाहर आ जाएगा, जिसे हम क्या बोलते हैं, हॉट स्प्रिंग, चश्मे बोलते हैं जिसे, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हैं, चश्मा बोलते हैं, हॉट स्प्रिंग्स, ठीक है जी। या फिर स्प्रिंग्स के तरीके बाहर आ जाएगा, या फिर कभी-कभी स्टीम के थ्रू भी बाहर आ जाएगा। क्रैक्स डेवलप होते हैं ना, स्टीम्स, भाप, ठीक है, क्योंकि पानी गर्म हो गया, पानी गर्म होने से भाप बन गई, समटाइम्स पानी भी बाहर आ जाता है या फिर वेपर्स बाहर आ जाते हैं, और इन वेपर्स को या फिर इस गर्म पानी को यूज कर लिया जाता है टू फॉर्म एनर्जी। वो कैसे, लेट्स टॉक अबाउट दैट। चलो जी, the magma gets collected at some depth, कुछ डेप्थ पे कलेक्ट हो जाता है below the earth surface. These places are called hot spots. याद रखना, हॉट स्पॉट किसको बोलते हैं, धरती के इनसाइड जो मैग्मा जिन इलाके में इकट्ठा हो जाता है उन्हें हॉट स्पॉट बोलते हैं। When underground water come in contact with these hot spot, जब इस मैग्मा के पास में ये अंडरग्राउंड वाटर आएगा, it changes into steam, वो भाप बन जाएगा, which can be used to generate electricity. देखो दोस्तों वो कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ये देखिए, ये दिखाई दे रही है आपको स्टीम, ये स्टीम इस तरीके से ऊपर जा रही है, स्टीम ये गर्म है, पानी गर्म हो गया, भाप बन गई, यहाँ से हमने इसको ड्रिल कर दिया यहाँ से, ठीक है, और ये भाप हमने ले ली सीधा ही सीधा कहाँ पे, हमारा जनरेटर में, ठीक है जी, जनरेटर में। दोस्तों जब भाप इधर बहुत तेज़ लेवल से भाप चलेगी ना, तो भाप इसके जो टरबाइंस होगा ना उसको घुमाएगा, इसके टरबाइंस को घुमाएंगे भाप, ठीक है जी। चलो जी, तो जब टरबाइंस घूमेंगे तो यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी क्या हो जाएगी आपकी, प्रोड्यूस हो जाएगी, ठीक है जी, प्रोड्यूस हो जाएगी। और देन आप देखेंगे जो वाटर जो है या फिर स्टीम जो है दोबारा से भी कुछ जो ठंडा होके पानी कंडेंस भी हो जाएगा जब ये, क्योंकि ठंडा तो होगा ना दोबारा से, भाप यहाँ से जा रही है, उसका टरबाइन घूम गए। देन यहाँ पे आप देखेंगे कूलिंग ऑफ वाटर, ठीक है जी, कूलिंग ऑफ वाटर, ठीक। यहाँ पे कुछ ऐसे प्रोजेक्ट लगाए हैं जो पानी को क्या करेंगे, ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद में दोबारा से हम देखेंगे पानी जो है वापस भेज दिया जा रहा है नीचे, रिटर्न कर दिया जा रहा है। तो ये पूरा साइकिल जो है इस तरीके से चलता रहता है। यहाँ पे पानी गर्म है, गर्म होके ऊपर टरबाइंस घुमाएगा, यहाँ से अगेन ठंडा करके इसको हम वापस भेज देंगे, ठीक है जी। भाप जब ठंडी होगी तो पानी बन जाएगी, वही यहाँ पे बताएगा। वैसे आपके काम की है नहीं है ये चीज़, आपके काम की बिल्कुल नहीं है। आपको बस ये पता होना चाहिए GEOTHERMAL ENERGY क्या होती है। आप बोलेंगे जियोथर्मल वो एनर्जी है जो धरती के अंदर हीट काम में लाके उस एनर्जी को हम प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है जी। तो GEOTHERMAL ENERGY. नाउ दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं क्या इससे कोई पोल्यूशन होगा GEOTHERMAL ENERGY से, तो आप बोलेंगे सर नहीं। क्या आपको लगता है GEOTHERMAL ENERGY जो धरती के अंदर मैग्मा ये कभी खत्म हो जाएगा, एम्प्टी हो जाएगा? आप बोलोगे नहीं। तो इसका मतलब ये कौन सा सोर्स है, रिन्यूएबल सोर्स है, रिन्यूएबल सोर्स है, ठीक है। चलो जी, तो ये हो गया हमारा आज का पहला। कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की अगर आप बात करें, ठीक है, जियोथर्मल के फायदे क्या हैं? रिन्यूएबल है, बिल्कुल है जी। चलो जी, और आप देखेंगे रिन्यूएबल, बस इसको ये छोड़ दें, एक्सपेंसिव तो है, ठीक है, रिन्यूएबल, ठीक है, रिन्यू कर सकते हैं। क्या पोल्यूशन कर रहा है? नहीं है, तो आप बोल सकते हैं पोल्यूशन फ्री है। बट प्रॉब्लम भी है, कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं। डिसएडवांटेजेस क्या है? Only a few sites are available for harnessing energy और एक्सपेंसिव है, ये प्रोजेक्ट एक्सपेंसिव है। दोस्तों मेरी बात समझें आप, ये हर जगह पे आपको इस तरीके से स्प्रिंग्स नहीं मिलेंगे, हर जगह पे आपको ये नहीं है कि जहां भी आपने ड्रिल कर दिया वहां से आपकी इस तरीके से भाप बन बन के निकल रही है, नहीं। किन किन इलाके में ही ये प्रोजेक्ट को लगाया जा सकता है और वो भी कुदरत पे डिपेंड है, हमारे ऊपर डिपेंड नहीं है। सोलर पावर, अगर आपने सोलर पैनल लगाना, ये तो आप कहीं भी लगा दें, आपकी मर्जी है, लेकिन कई प्रोजेक्ट्स ऐसे होते हैं जो आप हर जगह नहीं निकाल सकते, ठीक है जी। फॉर एग्जाम्पल के लिए कोयला, कोल निकालना, भाई ये थोड़ी जान दिल कर दिया कोयला निकाल दिया, जहाँ पे वो प्रेजेंट होगा वहीं पे, वो भी ढूंढना भी पड़ता है हमें, ठीक है, मिनरल्स फाउंड करने पड़ते हैं। तो ये इसकी थोड़ी सी डिसएडवांटेजेस भी है। अगला हम बात करेंगे बायोगैस एनर्जी के ऊपर। किसके ऊपर? बायोगैस। दोस्तों बायोगैस वेरी इंपॉर्टेंट, आज के टाइम पे बड़ा चल रहा है ये, ठीक है, बायोगैस। दोस्तों इस बायोगैस को ही गोबर गैस बोलते हैं, इस बायोगैस को क्या बोलते हैं? गोबर, सॉरी गोबर गैस बोलते हैं दोस्तों, ठीक है, गोबर गैस। अब नाम से ही आपको पता लगा गोबर गैस, तो मतलब जो काउ डंग होगा, गोबर जो होगा, गाय का जो एक्सक्रीटा होगा, ठीक है जी, या बाकी जो कैटल होंगे हमारे, उनसे इसको हम यूज कर सकते हैं, उनसे हम बना सकते हैं दोस्तों। अब समझे मेरी बात, देखो क्या बायोगैस क्या है। बायोगैस एक renewable energy है, ऑफ कोर्स ये हमें पता है। Produce from the raw material such as agriculture waste. Agriculture waste का मतलब क्या है दोस्तों? आपने वीट ग्रो किया, आपने राइस ग्रो किया, ठीक है, तो उसका जो भूसा बच जाता है ना, उससे भी आप इसको प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, आगे बताऊंगा। मैन्योर, मैन्योर मतलब क्या, जो गाय भैंस जो है उनका जो गोबर है उससे। Municipal waste, plant material, sewage, green waste, waste water, food wastage etcetera. दोस्तों मेरी बात सुनो, ये क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। देखो आ, ये यहाँ पे मान लो जी क्या होता है, यहाँ पे आपने एक गड्ढा बना दिया, गड्ढा बना दिया, गड्ढा बना दिया, ये कोई भी कंटेनर लगा दिया, कंटेनर लगा दिया, ये इसका इनलेट है, गड्ढा। तो आप क्या करेंगे, जितना भी वेस्ट प्रोडक्ट है ना, सड़ा गला खाना है, ठीक है जी, वेस्ट प्रोडक्ट है, एनिमल डंग है, ठीक है जी, वो क्या होना चाहिए आपका ऑर्गेनिक मैटर होना चाहिए दोस्तों, ऑर्गेनिक मैटर होना चाहिए, ठीक है जी, ऑर्गेनिक वेस्ट प्रोडक्ट होना चाहिए। आप इसमें डाल दोगे दोस्तों, उसको आप इसमें डाल दोगे, ठीक है जी, और then ये बंद हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, इसको बंद कर दिया जाता है, ठीक है। आप देखेंगे जब यहाँ पे कुछ टाइम के लिए आप इसको छोड़ देंगे, देन इसमें एक गैस की जनरेशन होना शुरू हो जाएगी, ऑटोमेटिक नेचुरल प्रोसेस है, गैस की जनरेशन होना शुरू हो जाएगी और इस गैस को आप किसी भी मीडियम से बाहर निकाल सकते हैं, स्टोर भी कर सकते हैं और डायरेक्ट इसको आप चूल्हे में भी लगा सकते हैं। फर्स्ट मैं आपको इसकी फ़ोटो दिखाता हूँ, ये देखिए आप दोस्तों, इसकी फ़ोटो देखें, ठीक है, फ़ोटो देखें, ये कंटेनर दिख रहा है आपको पीछे, ये खुद ही जुगाड़ है, ये इस ऐसे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट भी होते हैं, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट भी होते हैं, लेकिन ये मैंने देसी हिसाब से आपको समझाने की कोशिश की है। आजकल ये गांव-गांव में भी चल रही है, गोबर गैस जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। चलो जी, ये कंटेनर है दोस्तों, इसमें क्या करेंगे, इसमें जो भी प्रोडक्ट होगा, वेस्ट प्रोडक्ट हमारा ऑर्गेनिक मैटर डालेंगे, इसमें गैस की प्रोडक्शन होगी। यहाँ से अगर आप देख पा रहे हैं, इधर वॉल्व लगा हुआ है, एक वॉल्व लगा हुआ है, यहाँ से इस वॉल्व को खोलेंगे, ये दोस्तों गैस बनी, इसमें जो बनी हुई गैस थी ये सीधा स्टोव में आ रही है हमारे, ठीक है जी, और इसको हम यूज़ कर रहे हैं, तो बायोगैस दोस्तों, ठीक है। अब आपको कई सवाल पूछे जा सकते हैं। नंबर वन, बायोगैस क्या होता है? आप बता देंगे वो गैस जो बायोमास से मिलता है। बायोमास क्या है अभी मैं बताऊंगा बायोमास क्या है, ठीक है जी। चलो जी, बायोमास आपकी बोलेंगे जी पॉल्यूशन कर रही है, दोस्तों ये पॉल्यूशन नहीं करती, और करती भी है तो कंपैरेटिवली बड़ा कम करेगी, ठीक है जी। क्या रीन्यूएबल है? बिल्कुल जी, ये रीन्यूएबल है, ठीक है जी। और क्या एक्सपेंसिव है? बिल्कुल भी नहीं, ये एक्सपेंसिव भी नहीं है, कुछ ही हज़ारों में ये प्रोजेक्ट आपका लग सकता है।
चलो जी, ये जो गैस होगी ना दोस्तों, ये जो गैस हमें मिलेगी, it is the mixture of gases. और प्राइमरीली आप देखेंगे यहाँ पे आपको जो गैस मिलनी है वो है methane. Very very important, very very important, methane C H four. दोस्तों कुछ भी भूल जाएं, ये शब्द बार बार बोल रहा हूं, मत भूलना। आपको सवाल पूछा जाएगा कौन सी मेजर गैस मिथे आपको गोबर गैस में या फिर बायोगैस में देखने को मिलती है, दोस्तों वो क्या है, वो है मीथेन। वेरी इंपॉर्टेंट, मीथेन, ठीक है जी, मीथेन। आगे चलेंगे, अब बात करते हैं बायोमास। अभी तो बोला बायोमास से जो एनर्जी बनेगी, जो गैस बनेगी वो बायोगैस। बायोमास क्या है? Biomass is defined as the living matter. दोस्तों लिविंग मैटर, लिविंग मैटर क्या, फल है, फूल है, सब्जी है, ठीक है जी, कोई क्रॉप का रेसिड्यू है, ठीक है जी, और its residue is a renewable source of energy. The biomass include, देखो बायोमास में क्या आएगा, एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट रेसिड्यूज, ठीक है जी। एग्रीकल्चर में वही क्रॉप लगाया जो भूसा बच गया, फॉरेस्ट है, पत्तियां वत्तियां जितने भी हैं आपके, ठीक है, पेड़ों की पत्तियां वत्तियां हो गई, टहनियाँ हो गई, ठीक है जी। चलो जी, यहाँ पे कुछ बातें लिखी हैं, यहाँ पे वुड है, रूट्स हैं, एनिमल ड्रॉपिंग्स है, एटसेट्रा। इस पर ज़्यादा ध्यान मत देना, आपको पता है, ठीक है। ये सारा का सारा क्या है, बायोमास है, ठीक है, बायोमास है। वेट, हम्म, चलो जी, तो ये अब ना नाउ अगली बात है बायोगैस प्लांट्स, बायोगैस प्लांट, ठीक है जी। अब बायोगैस प्लांट अगर आप देखेंगे, ठीक है, ये प्लांट तो मैंने आपके सामने बता दिया। अब biogas plant is the name often given to an anaerobic digester that treats farm wastage और एनर्जी क्रॉप। मेरी बात समझिए, एनएरोबिक, एनएरोबिक देखो मतलब क्या है कि ये हवा के कांटेक्ट में नहीं आना चाहिए, ऑक्सीजन के कांटेक्ट में नहीं आना चाहिए। एयर टाइट कंटेनर जिसको हम बोलते हैं ना, एयर टाइट कंटेनर, ठीक है जी, वो उसमें हमने इसको एक ऐसा प्रोजेक्ट होगा, ये वो कुछ भी हो सकता है, वो एक टैंकी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। It can be produced using anaerobic digester, air tight tanks with different configuration, अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं। These plants can fed with energy crop such as maize, silage, ठीक है, बोल रहा है इसमें आप एनर्जी क्रॉप्स भी डाल सकते हैं, कुछ भी भूसा वूसा जो भी है आप इसमें डाल दें। Biodegradable material wastage including sewage sludge and waste food भी आप इसमें डाल देंगे, जो है आपके पास दोस्तों इसमें डाल दें, ठीक है जी। इसमें आप देखेंगे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है इस बायोमास वेस्ट को बायोगैस में तब्दील कर देंगे कुछ दिनों में, ठीक है जी। और जो मेनली मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ठीक है। एडवांटेजेस, क्या बेनिफिट्स हैं? A biogas plant is quite simple and easily built in rural areas. Simple है, रूरल एरियाज में दोस्तों गायें भी होती हैं, बफेलो भी होती हैं, ठीक है, और एग्रीकल्चर भी होता है, उसी का वेस्ट प्रोडक्ट ये यूज़ कर सकते हैं।
इंपॉर्टेंट है। Biogas is a clean fuel that burns without smoke and leave no ash. Important है दोस्तों, बोलता है जी स्मोक भी नहीं हो रही है इससे और एशेज भी नहीं बन रहे हैं, ठीक है, ऑफ कोर्स राख भी नहीं बन रही। द मेन कॉन्स्टिट्यूएंट मीथेन है जिसकी हाई कैलोरिफिक वैल्यू है, यानी कि जलने में हीट ज़्यादा प्रोड्यूस करती है, हीट ज़्यादा प्रोड्यूस करेगी तो गुड फ्यूल माना जाएगा, क्योंकि क्रॉप्स जो भी हमारी सब्जी है या कुछ भी हमने बनाना है वो इजीली बन पाएगा जितनी ज़्यादा हीट होगी। By using biogas firewood is saved and deforestation is reduced. Very important. आपको लकड़ी जो जलाते हैं उसको नहीं जलाना पड़ेगा और कहीं ना कहीं डिफॉरेस्टेशन भी नहीं होगी, आप पेड़ों को काटना भी कम हो जाएगा ऑफ कोर्स। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इसके एडवांटेजेस होंगे। नाउ कंपोजिशन ऑफ बायोगैस, दोस्तों इस पे थोड़ा सा ध्यान दें, इंपॉर्टेंट है कंपोजिशन ऑफ बायोगैस, ठीक है। बायोगैस में कौन कौन सी गैसेज होती हैं आप देख लें, आप कुछ और याद ना रखें तो ये मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड जरूर याद रखें, ठीक है जी। बोला सबसे ज़्यादा मीथेन, दूसरे नंबर पे कार्बन डाइऑक्साइड, इसके अलावा और भी है, नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन सल्फाइड है एंड ऑक्सीजन भी है, लेकिन इनकी मात्रा अगर आप देखेंगे तो बहुत कम है। आपको प्राइमरीली यही पूछेगा, बताओ जी मेजर कौन सी गैस होगी मेजर, तो आप बोलेंगे मीथेन सी एच फोर, ठीक है जी। चलो जी नेक्स्ट चलते हैं हम, ठीक है। अगली है हमारे पास न्यूक्लियर एनर्जी। दोस्तों न्यूक्लियर एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी एक नई काइंड की एनर्जी है दोस्तों, ठीक है। बहुत ज़्यादा टाइम से इसको यूज़ नहीं कर रहे और उतनी कॉमनली यूज़ भी नहीं हो रही है, ठीक है जी, उतनी कॉमनली यूज़ भी नहीं हो रही है। क्यों दोस्तों, एक पहली बात मैं आपको बता दूं इसके बारे में, एक्सपेंसिव है, एक्सपेंसिव है, ठीक है जी, मुश्किल है इसको टैकल करना मुश्किल है। ये नहीं खाम खा कोई भी आपके मेरे जैसे जिस गोबर गैस बना दी तो न्यूक्लियर एनर्जी बना देगा, ठीक है जी। न्यूक्लियर एनर्जी देखो, न्यूक्लियर एनर्जी जहां पे बोल रहा है ना, तो न्यूक्लियर एनर्जी को आप न्यूक्लियस समझ लेना, न्यूक्लियस समझ लेना। न्यूक्लियस कौन सा दोस्तों, एटम होता है ना, एक smallest unit of something, atom जो होता है ना, एटम, इस एटम में सेंटर में आप देखेंगे जो न्यूक्लियस होता है ना, न्यूक्लियस, ठीक है, उसके डिटेल में नहीं जाता मैं, तो इसको यूज करके आप बोल सकते हैं कि ये एटम को यूज करके, ठीक है, ये बनाया जाएगा nuclear energy. A reaction in which nucleus of an atom undergoes a change. बोल रहे एटम के न्यूक्लियस में कुछ चेंजेस करवाएंगे, कुछ चेंजेस करवाएंगे to form new atom and release enormous amount of energy. ये क्या करेगा, जब इसमें चेंजेस आएंगे तो ये एनर्जी को रिलीज करेगा और इस एनर्जी को न्यूक्लियर एनर्जी बोलेंगे। सिंपल, आप बोलेंगे न्यूक्लियर एनर्जी वो एनर्जी है जो कि एटम से मिलेगी, ठीक है, जो कि एटम से मिलेगी, ठीक है। अब न्यूक्लियर एनर्जी दो तरीके से प्रोड्यूस की जाती है, दो तरीके से प्रोड्यूस की जाती है, जिसे हम न्यूक्लियर फिजन या न्यूक्लियर फ्यूजन बोलते हैं, न्यूक्लियर फिजन या फिर न्यूक्लियर फिजन, ठीक है। अब दोनों में क्या फर्क है, देखो दोस्तों दोनों में क्या फर्क है मैं आपको बताता हूं। देखो एक वर्ड है फ्यूजन, एक वर्ड है फिजन, फ्यूजन एंड फिजन, ठीक है। फ्यूजन आपने कभी बचपन में भी आपने देखा होगा स्कूल में जब हम परफॉर्म किया करते थे तो हमारे जो गाने हुआ करते थे, सॉन्ग्स होते थे, वो हम उसका फ्यूजन बनाया करते थे। फ्यूजन का मतलब क्या होता है? कॉम्बिनेशन, कंबाइन करना, ठीक है। एक गाने में दूसरा मिला देना, तीसरा मिला देना, इकट्ठा करके एक ही गाना बना देते थे, तो परफॉर्मेंस चलती थी, ठीक है जी। दूसरी तो फ्यूजन का मतलब हो गया कंबाइन करना, कॉम्बिनेशन। फ्यूजन का मतलब दोस्तों इसका उल्टा, यहाँ पे कंबाइन करते हैं, फ्यूजन में स्प्लिट करना। फ्यूजन में क्या करना है? स्प्लिट करना है, ठीक है। स्प्लिट कैसे करना है? फॉर एग्जाम्पल के लिए ये एटम है, ठीक है, इस एटम को फर्दर हम तोड़ देंगे, इसको तोड़ना है, इसमें जोड़ना है दोस्तों, इसमें तोड़ना है और इसमें जोड़ना है। चलिए जी, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे एक पिक्चर, एक मिनट के लिए आप देख लें, आगे डिफरेंस ड्रॉ करेंगे हम। देखो यहाँ पे फ्यूजन बोल रहा है, ठीक है, फ्यूजन है, ठीक है। यहाँ पहले फ्यूजन देखें, ये एक ही आपको एटम दिख रहा है, इसी को हमने स्प्लिट कर दिया। और यहाँ पे आप देखेंगे ये आपको बता रहा है जी हीलियम है, डेट्रिम है, ड्यूटेरियम, सॉरी मेरी प्रोनाउंसिएशन भी थोड़ी इधर उधर हो जाती है, ठीक है, ड्यूटेरियम, हीलियम, इनको आप देखेंगे साथ में लेके आएंगे इस तरीके से, ये दोनों साथ में आ रहे हैं और इन साथ में आने से ये क्या हो रहे हैं, कंबाइन हो रहे हैं। कंबाइन होने से नई एनर्जी यहाँ पे आप देखेंगे प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है जी। चलो जी, तो फ्यूजन का मतलब कंबाइन करना, फ्यूजन का मतलब स्प्लिट करना। अभी इसको आगे और पढ़ेंगे। चलो, energy released when some changes take place in the nucleus of atom. Nucleus of atom के न्यूक्लियस में जब भी कोई चेंजेस आएगी तो इससे एनर्जी का प्रोडक्शन होगा, इसी को न्यूक्लियर एनर्जी बोलते हैं। It is used for heat generation, fuel for marine vessels, not important, छोड़े यहाँ पे इसको, आगे चलो। अब क्या बेनिफिट क्या है दोस्तों, न्यूक्लियर एनर्जी के बेनिफिट्स क्या हैं, ठीक है जी। चलो जी, the alternative source of energy due to depletion of fossil fuels, बोल रहा है ये है कि ये एक ऑल्टरनेटिव की तरह यूज किया जा सकता है। दोस्तों न्यूक्लियर एनर्जी को बनाने में वैसे सिरखपाई तो है, पैसा भी लगता है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी है, लेकिन जो ये एनर्जी प्रोड्यूस करता है ना, वो भी मैसिव एनर्जी प्रोड्यूस करता है दोस्तों, मैसिव एनर्जी, बहुत ज़्यादा लेवल की एनर्जी प्रोड्यूस करता है, ठीक है जी। चलो जी, and from a small amount of fuels large amount of energy is release, ठीक है, बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज की जा सकती है, ठीक है। चलो जी, डिसएडवांटेजेस क्या है, risk of nuclear waste leakage. दोस्तों ये न्यूक्लियर जब एनर्जी तो प्रोड्यूस करेंगे, जो वेस्ट जनरेट होगा ना, ये बड़ा खतरनाक होगा एनवायरनमेंट के लिए, ठीक है जी। High cost of setting up of nuclear plant, भाई महंगा भी है, एंड पोल्यूशन ऑफ एनवायरनमेंट, अगर इसको सही से टैकल नहीं किया, सही से टैकल नहीं किया, अदरवाइज कोई पोल्यूशन नहीं करेगा, लेकिन जो वेस्ट एफ्लुएंट्स होंगे अगर उनको नहीं टैकल किया तो पोल्यूशन हो सकता है और डेथ आप देखते हैं रिस्क भी हो सकते हैं, जान का जोखिम भी हो सकता है इसमें, ठीक है। चलो जी, नाउ इसका डिफरेंस पढ़ेंगे तो हम वीडियो को खत्म करेंगे, अगले पार्ट में बाकी पढ़ेंगे, ठीक है जी। चलो जी, अब देखेंगे फिजन एंड फ्यूजन। देखो फ्यूजन क्या है, a few number of radioactive particles are developed by the process of fusion reaction. अच्छा यहाँ पे आ, एक मिनट एक मिनट, पहले ये देखेंगे, पहले ये पॉइंट पढ़ें। High amount of energy is consumed to combine protons so that the nuclear forces can overcome the electro repulsion. यार इसमें कुछ मैंने पॉइंट्स तो काटे थे, देखो मैं आपको जो जो पॉइंट्स बताऊंगा ना आप उसी को देखना, आप उसी को देखना, ठीक है जी। फ्यूजन का मतलब कंबाइन करना, फ्यूजन का मतलब स्प्लिट करना, ठीक है जी। क्या करेंगे, स्प्लिट करेंगे, ठीक है। चलो जी देखो, but the energy released during the process of fission is much larger than the released energy other chemical reactions. और अगर केमिकल रिएक्शंस देखेंगे उनके कंपैरिजन में फिजन ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस कर रही है, ठीक है, फिजन ज़्यादा प्रोड्यूस कर रही है, लेकिन दोनों में से देखें अगर आप, फिजन से भी ज़्यादा फ्यूजन कर रही है, फिजन से भी ज़्यादा फ्यूजन कर रही है। The energy released by the process of fusion is around 3 or 4 times much greater than the energy liberated during the process of fission. तो ज़्यादा एनर्जी कौन प्रोड्यूस कर रहा है, मोर एनर्जी कौन प्रोड्यूस कर रहा है, फ्यूजन कर रहा है। दोस्तों फ्यूजन इसलिए भी याद रख लें क्योंकि फ्यूजन में आप देखेंगे एक से ज़्यादा एलिमेंट्स के एटम्स को जोड़ा जा रहा है, तो जब दो जोड़ेंगे ना, एक से भले दो, तो दो हैं तो ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे, ये कंपैरेटिवली कम एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे। फिजन में प्राइमरीली जो आपका एटम आप यूज़ करते हैं फिजन में वो यूरेनियम होता है। वो क्या होता है, यूरेनियम होता है। और यहाँ पे आप देखेंगे हाइड्रोजन, ट्रिटियम एंड ड्यूटेरियम, यहाँ पे ये भी याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, हाइड्रोजन एंड ड्यूटेरियम। फ्यूजन में हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम को हम कंबाइन करते हैं, और भी हो सकते हैं, प्राइमरीली ये इसको यूज करते हैं, और यूरेनियम फिजन में ज़्यादातर हम यूज करते हैं, फिजन में ज़्यादातर यूज करेंगे, ठीक है जी। चलो जी, अच्छा, fission bomb, fission bomb is one of the kind of the nuclear weapon, बोल रहा है न्यूक्लियर वेपन है which is known as atom bomb, atomic bomb. और इसमें एग्जांपल फ्यूजन में देखेंगे तो एक हाइड्रोजन बॉम्ब जो है इसकी एग्जांपल है, तो इतना भी इंपॉर्टेंट भी नहीं है, ठीक है जी। चलो जी, अगर आपसे ये सवाल पूछ लेना एटम बॉम्ब जो है, एटम बॉम्ब, एटम बॉम्ब ये पूछ सकता है, एटम बॉम्ब किसकी एग्जांपल है, फ्यूजन की कि फिजन की, तो आप बोलना फिजन की एग्जांपल है। एटम बॉम्ब किसकी एग्जांपल है, फिजन की एग्जांपल है दोस्तों, फिजन की एग्जांपल है, ठीक है। एक और एटम को आप देखेंगे इतनी बहुत तगड़े लेवल पे स्प्लिट कराया जाता है और इसमें से एनर्जी जो रिलीज होती है ना, ये तबाही करके रख देती है दोस्तों एक एरिया में।
हिरोशिमा नागासाकी याद होगा आपको, ठीक है। चलें जी, तो आ, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे रिगार्डिंग आज के इस टॉपिक में, जिसमें हमने देखा न्यूक्लियर एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी के बाद में हमने देखा आ, हमारे पास था बायो बायो एनर्जी या बायोगैस एनर्जी, और इसके बाद हमने देखा GEOTHERMAL ENERGY. तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट आपको समझ आया होगा। एमसीक्यू सीरीज भी मैं लेके आऊँगा जब टॉपिक हमारे बन जाएंगे, किस किस तरीके से सवाल पूछे जाएंगे, इस पे भी मैं अच्छे से डिस्कशन करूंगा आपके साथ। Till then, thank you very much, have a nice day.